दोस्तो आज की वीडियों में जानेंगे किल के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी में का इंपोर्टन डिवल होने माले कहां पर हम प्रफिड़ पर क्रेड ले सकते हैं कहां पर एंट्री स्टॉप्लोस तावियत सारे की सारे बाते डिसकस अने वाला है इस तुरूरे में तो व हमने यहां पर अच्छा कासा प्रफिड निकाला था बैंक निफ्टी में एंट्री लेकर पूट साइड और यहां तक का हमने प्रफिड निकाला है तलेग्रमेंबर के साथ आज का दिन थोड़ा सा ट्रैपि रहा स्टॉप लोस हीटिंग दे था आज स्टॉप लोस बार बा लेकर में प्रफिड भी कर सकते हैं चले शुरू करते हैं देखे बैंक निफ्टी समझ लेजे फ्लैट ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैपर ओपनिंग होके ओपन हो जाती है इस तरह से जैसे लेवल ब्रेक करेगी 42,280 का लेवल है यहां तक जो आप आज के दिन बैंक न करने के कोशिश करती है तो समझ लेजे बैंक निफ्लै ओपनिंग होके या थोड़ा सा गैपडाउन ओपनिंग होके ओपन हो जाती है तो जैसे इस लेवल के नीचे आएगे 42,000 के लेवल के नीचे जो इंपोर्टन सपोर्ट है हमारे पास इसके नीचे आने दीजेगा उसक पहला जो लेवल है हमारे पास 42,100 का लेवल एक सेकंड में आपको लेवल बता देती हूं कौन सा लेवल है एक्जेक्ली यह लेवल है 41,884 का लेवल यहां तक के लेवल आपको दिखा सकते है अगर बैंक निपती नीचा निक कोशि करती है अगर इस लेवल को भी ब्रेक कर जाती है इस तरह से तो हमारे पास अगला यह छोटा से लेवल निकल के आ रहे है 41,800 का यहां तक के लेवल आपको देखने को मिल जाएंगे बैंक निपती में अगर नीचा निक कोशि करती है श्कापलोस को ट्रेल करके आप बड़ा टागेट अचिव कर सकते हो बैंक निच करता है निचे-वल देख लेतें निचे support के को रा रहे है रहे हैं निचे-वल के लिए यहां जिए टाटारेक्याट के electronic और आपको दिखाई देoder यहां यह सारे के सारे लेवल को आप अपने चार्ट में मार्क करके रख लीजिए कलकले बहुत ही इंपोर्टन लेवल होने वाले है पुट साइड के लिए चले देख लेए बैंग निपती यहां पर समदीजिए गैब डाउन उपनिंग हो जाते इस लेवल के आसपस यहां पर कोई लेवल यहां तक के लेवल आपको दिखा सकते हैं बैंग निपती अगर 42,700 को भी ब्रेक कर जाती है इस तरह से बना के उपर जाती है तो हम यहां पर लॉट साइड बढ़ा के बढ़ा टागेट अच्व कर सकते हैं अगर आपको स्टापलस ट्रेल करना नहीं आता तो वन इ का अज का क्लोजिंग होने वाला है दूसरा लेवल है 418,84 का लेवल तीसरा लेवल है 416,29 के लेवल और चौधा लेवल हमले पास 413,67 का लेवल निकल के आरहा है सम्मलेजे बैंक निफ्ती गपडाउन ओपनिंग हो कि यहां पर कोई बेरिश करनल मनाते है 15 मिन की तो 15 मिन क केंदर क्लोस होते ही हम पी साइड बैठेंगे लेवल सारे के सारे वही होने वाले जो मैंने आपको बताया हुआ है उसके भी नीचे निकलने के पोश्च करें तो वन इस्टू का टागट हम नीचे अच्छीव कर सकते हैं या फिर स्टॉपलोस को ट्रेल करके बड़ा अच्छ कर सकते हैं समलेजे बैंक निफ्ती यहां पर गैप ऑपनिंग हो कि यहां पर कोई बुलिश कनल बनाते है 15 मिल के तो पंदर मिल के करना क्लोस होते ही हम सी साइड बैठेंगे 20-30 से चले स्टॉपलोस लगागे पहला जो हमारे पास रेजिस्सन्स निकल के आ रहा है बैंक नि या फिर आपको स्टॉपलोस को ट्रेल करना आता है तो आप बड़े टागेट के लिए भी जा सकते हैं चले निफ्ती में देख लेते हैं निफ्ती में क्या लेवल निकल के आ रहे है वीडियो के बीच मैं आपको एक टिप देने वाली हूँ जिस तिप की मदद से आप अच कि दिन हमने कॉम्साइड ऑफीर नहीं लिआ था पूर्सइड कने सुबहती तो क्योंकि निफ्ती तोडी स्टोड़ी लग रही और हमनी ञायां यहां यहां तक का टागड हमने यह जांगर सा अवर्न तो जैसे इस लेवल के पास आने कोश्च करेंगे हम चोटा सा तागेट अच्व कर सकते हैं 18,128 के लेवल तक का और वी से थी स्पॉन के शॉप्लस हो जाएगा आपका आपका सी साइड एंट्री ले सकते हैं तो जैसे नीचाने कोश्च करती है हमारा पहला टागेट होने वाल है 17,950 का लेवल दूसरा चो टागेट है 17,900 का असपास का लेवल है और तीसरा टागेट है हमारे पास 17,800 का लेवल यहां तक के लेवल आपको निफ्टी दिखा सकती है पुट साइड के लिए समले जी निफ्टी गैप अउपनिंग हो जाते है इस लेवल के आसपास यहां पे कोई बेरिश कनल बनाते है पंदरामिल की तो पंदरामिल की कैंडर क्लोज होते ही हम पी साइड बेटेंगे 20 से 30 पून का स्टॉप लेवल लगा कि पहला टागेट आज का क्लोजिंग होने दूसरा टागेट हमारे पासे 17,950 का लेवल तीसरा टागेट हमारे पास 17,850 का लेवल है यह हमारे लिए तीसरा टागेट होने वाला है सपोर्ड बनके समले जी निफ्टी आंपे पर अपने होंके कोई बुलिश कनल बनाते हैं पंदरामिल की इस तरह से तो जैसे इस बैठेंगे पहला हमारा जो टागेट होने वाले अपसाइड के लिए वो रहने वाला है दोस्तों के लिए पहला जो टागेट हमारा आज का जो क्लोज़िंग इनिफ्टी का वहने वाल है दूसरा टागेट है एटीन दौन के लिए पास निकल के आ रहा है 70 जो निफ्टी gap down अपने हो कि यहाँ पर कोई bearish channel बना आती है 15 मिंकी तो 15 मिंकी गेंडर क्लोज होती है हम P side बैटेंगे 20 से 30 पॉन का stock loss लगा कि पहला हमारा जो support निकल के आ रहा है निफ्टी में वह है हमारे पस 18,066 की तक का लेवल है और दूसरा जो support है 17,860 तक का लेवल है और यहां पर दूसरा जो support है हमारे पास 17,800 का लेवल यहां तक के लेवल आपको निफ्टी दिखा सकती है और अगर उसे भी break कर जाती है 17,800 के लेवल को तो हमें बड़ा target देखने को मिल सकता है निफ्टी में आप stop loss को ट्रेल करके बड़े टागर को अच्छिव कर सकते हो या फिर वन इस्टुटू का टागर आप नीचे के लिए अच्छिव कर सकते हो चले टीप देख लेते हैं कले के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या टिप निकल के आ रही है जिसके मद्दे साब अच्छा का साब प्रॉफिट कल के दिन निकाल सकते हो मांकर से आपको अगर स्टाटेजिस की वीडियो चाहिए तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी या मैंने आई बटन में दी हुई है सारे की सारी स्टाटेजी बहुत ही बहतरी नहीं दोस्तों आप स्टाटेजी को यूज कीजिए लाइव मार्केट में और पेपर टेडिक में यू आप अपने लाइव मार्केट में अपलाई कर सकते हो अच्छा का सब प्रॉफिल मार्केट से निकाल सकते हो लेकिन स्टाटेजी को पहले बैक्टेशनिंग करना है आपको और प्रेपर टेडिंग करने के बाद ही अगर आपको आपके लिए वह करती है तो ही आपको वो स्टाटेजी की वीडियो आई बटन में मिल जाएगी या फिर मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आप वहां से देख सकते हैं देखें बैंक निफ्टी में ट्रेंड लाइन बनके निकल के आ रही है ट्रेंड लाइन यहां पर हो सता है बैंक निफ्टी इस देखे निफ्ती ने यहां पर trendline का breakout कर दिया है जैसे कि आप देख पार चाट में हो सकता है कलकी दी निफ्ती थोड़ सा नीचा है trendline का retracement लेने के लिए retracement लेकि फिर से eq reversal दिखा दे तो हम यह retracement का भी trade मिल सकता है और फिर reversal का भी trade हम अच्यू कर सकते है अगर trendline के पास कोई bullish channel बनती है इस तरह से 15 मिन की या 5 मिन की तो हम reversal के लिए प्रान कर सकते है अपसाइड के लिए तो यह थी दोस्तों निफ्ती बैंक निफ्ती के लिए कल के लिए tip जो आपको एक अच्छा कासा profit market से निकाल के दे सकती है वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट में जरूर बताईए आपके कमेंट से मुझे motivation मिलता है आपके लिए अच्छा ची वीडियो बनाने के लिए चैनल पर पहले बाद आए तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए नोरेशन बैल को प्रेस कर लिए ताकि मेरा आने वाली हन्य वीड कर सकते हैं बैक टेस्टिंग करने के बाद और तेलेगरम चैनल को अभी तक जॉइन नहीं किया तो लिंक उसका दिस्क्रिप्टिंग मिल जाएगा आप वहां से जॉइन कर सकते हैं या फी तेलेगरम पर जाके आप सर्च कर सकते हैं रेडिंग फॉर वीगरनस और वहां से भी आप जॉइन कर सकते हैं थैंक यू सो मैं दिस्टो